आज की कक्षा में हम प्रश्नावली दो दशमलव एक के प्रश्नों को हल करेंगे। हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन-कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, कारण सहित बताइए। तो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं कि कौन-कौन सी संख्या निश्चित रूप से पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती है। जिन संख्याओं के इकाई के स्थान में दो हो, तीन हो या सात हो या आठ हो, जिन संख्याओं के इकाई स्थान में अगर दो, तीन, सात या आठ रहे तो वो निश्चित रूप से पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती है। एक और क्राइटेरिया है जांच करने का, शून्यों की संख्या। अगर संख्या के अंत में शून्यों की संख्या विषम हो तो भी वह संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती है। तो आइए एक एक करके हम जांच करते हैं। तो पहली संख्या हमारी है, इसके इकाई स्थान में सात है, तो यह निश्चित रूप से पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। दूसरी संख्या के इकाई में तीन है, तो यह निश्चित, यह भी निश्चित रूप से पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। अब तीसरी संख्या देख रहे हैं, यहां शून्यों की संख्या दो है, अर्थात सम है। तो अब यह पूर्ण वर्ग संख्या है या नहीं, इसको जांच करने के लिए शून्यों से बाईं ओर जो संख्या अंक है उसे देखते हैं। यह अंक है या संख्या है चार है, तो चूंकि चार पूर्ण वर्ग संख्या है इसलिए ये 400 भी पूर्ण वर्ग संख्या है। अब यहां देखते हैं, यहां शून्यों की संख्या तो दो है, यानी सम है, तो अब यह है कि नहीं पूर्ण वर्ग संख्या, इसे जांच करने के लिए इसकी बाईं ओर अंकों से बनी जो संख्या है उसे देखते हैं। तो अंकों से बनी संख्या है चौदह, जो पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, अतः ये चौदह सौ यानी एक हजार चार सौ भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। अब यहाँ शून्यों की संख्या तीन है, अर्थात ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती है।
अब यहाँ शून्यों की संख्या दो है अर्थात सम है, तो हम बाईं ओर के अंकों से बनी संख्या को देखते हैं। तो यह है इक्यासी। चूंकि इक्यासी पूर्ण वर्ग संख्या है, अतः यह आठ हजार एक सौ भी पूर्ण वर्ग संख्या है। अब यहाँ देख रहे हैं इकाई में आठ है, तो यह निश्चित रूप से पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। यहाँ इकाई में शून्य की संख्या एक है, अतः यह भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि कौन-कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। जो संख्याएं जो संख्याएं पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है तो वो कौन-कौन से हैं? ए नंबर है, बी नंबर है, डी नंबर है, ई नंबर है, जी नंबर है, एच नंबर है। अब इसमें एक चीज और है प्रश्न में, कारण सहित बताइए। कारण तो कारण क्या है, पहले वाला के देख रहे हैं, चूंकि इकाई में सात है और जिस संख्या के इकाई में सात होता है वह पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। इसे आप स्वयं से लिखेंगे और बाकी संख्याओं के भी कारण आप स्वयं से लिखेंगे। अब प्रश्न संख्या दो देखते हैं। निम्नलिखित में किसका वर्ग सम या विषम संख्या है? अर्थात जो संख्याएं दी हुई हैं इनका अगर हम वर्ग करेंगे तो जो वर्ग संख्या आएंगी तो वो सम होंगी या विषम होंगी। तो इसे हम लिखते हैं, जिन संख्याओं के वर्ग सम हैं, सम होंगे, चलिए, और यहां जिन संख्याओं के वर्ग विषम होंगे। तो हम लोग जानते हैं कि जो संख्या सम होती है उसका वर्ग भी सम होता है, और जो संख्या विषम होता है उसका जब हम वर्ग करेंगे तो जो वर्ग संख्या प्राप्त होगी वो भी विषम होगी। तो इस तरह से देखते हैं, हमारी पहली संख्या है 441, चूंकि यह विषम संख्या है तो इसका वर्ग भी विषम संख्या ही होगी। तो ये विषम वाला में ये पहला हो गया, ये ये इसका वर्ग विषम होगा। दूसरी संख्या है देखिए 2704, चूंकि ये सम है तो इसका वर्ग करेंगे तो वह भी सम होगा। तीसरी संख्या विषम है तो इसका वर्ग भी विषम होगा। चौथी संख्या भी विषम है तो इसका वर्ग भी विषम होगा। और पांचवी संख्या चूंकि सम है अतः इसका वर्ग भी सम होगा।
प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित संख्याओं के वर्ग की इकाई अंक बताइए। अर्थात इन संख्याओं का अगर हम वर्ग निकालेंगे तो उसके इकाई में कौन सा अंक होगा। पहला हमारा प्रश्न है, ये है, पहली संख्या है 19। तो इसका जब हम वर्ग करेंगे तो इसके वर्ग के इकाई में आएगा एक। और ये जानने का क्या तरीका है, ये 9 का हम वर्ग कर लेंगे, जो इकाई का स्थान दिया हुआ है उसका वर्ग कर लेंगे, उसके वर्ग का जो इकाई है वही इस संख्या का भी वर्ग का इकाई होगा। तो 9 का हम वर्ग करते हैं तो 9 का वर्ग हो जाता है इक्यासी, और उसके इकाई में एक है तो अर्थात ये 19 के वर्ग के इकाई में भी एक होगा। इसी तरह से हम 21 का भी जानेंगे। तो चूंकि एक का वर्ग एक होता है इसलिए 21 का वर्ग करेंगे तो इसके इकाई में एक ही होगा। इसी तरह 8 का ये हो जाएगा 4, ये इसके इसके वर्ग का इकाई अंक हो जाएगा 6, इसके वर्ग का इकाई अंक हो जाएगा 4, इसके वर्ग का इकाई स्थान पर होगा 9, और इसके वर्ग के इकाई के स्थान पर छः, इसका पाँच, इसका नौ और इसका होगा शून्य। तो प्रश्न संख्या तीन का हल हो चुका है। इसे आप स्वयं से अपनी कॉपी में लिखेंगे। जैसे एक उदाहरण मैं बता देता हूं, तीसरा वन उन्नीस, तो इसका उत्तर हो जाएगा उन्नीस के वर्ग की इकाई अंक एक। इसी तरह से बाकी जो प्रश्न है उसका भी उत्तर हम लोग लिखेंगे। अब प्रश्न संख्या चार देखते हैं। यहां है, निम्नलिखित संख्याओं के वर्ग में शून्यों की संख्या बताइए। तो जब हम इस तरह की संख्याओं का वर्ग करते हैं तो हमें याद रखना है शून्यों की संख्या दुगनी हो जाती है। अर्थात यहाँ 20 है तो यहाँ शून्य एक है, तो इसका वर्ग करेंगे तो कितने शून्य हो जाएंगे? दो हो जाएंगे, है ना, दो शून्य हो जाएंगे यहाँ, दो शून्य इसके वर्ग में, है ना। वर्ग में हो जाएंगे दो शून्य। यहां दो शून्य है तो इसका जब वर्ग करेंगे 400 का तो यहां कितने शून्य हो जाएंगे? ये दो दूना चार, तो चार हो जाएंगे, चार शून्य हो जाएंगे। यहां तीन है तो कितने हो जाएंगे? छह शून्य। और यहां कोई शून्य नहीं है तो इसका वर्ग जब करेंगे तो यहां शून्य नहीं होगा, उसके इकाई में शून्य नहीं होगा। तो ये हमारा प्रश्न संख्या फोर है। आ, इसे लिखेंगे कैसे? आ, एक हम लिख दे रहे हैं, 20 के वर्ग में शून्यों की संख्या बराबर दो। इसी तरह से बाकी का आप स्वयं से।